गीता दीदी आपसे मेले में मिलकर बहुत अच्छा लगा मैंने डिजिटल डिवाइसों के बारे में वास्ता में बहुत कुछ सीखा है धन्यवाद रोहन ये मेरे लिए खुशी की बात है मैं जानता हूं कि इंटरनेट आजकल बहुत उप्योगी है मेरी इच्छा है कि आप मुझे इंटरनेट के विशे में और सिखाने के लिए कुछ और समय निकाले हम मैं देखती हूँ मैं कल खाली हूँ कल मैं तुम्हारे घर जरूर आउंगी और इंटरनेट के बारे में सिखाऊंगी वाँ ये आपकी महानता है निश्चित रूप से मैं अपने घर पर आपका इंतजार करूँगा चीक है तो कल मिलते हैं हाई दीदी प्रिपिय अंदर आईए मैं बहुत कुश्य कि आप मेरे घर आई मैंने वादा किया था अब मुझे अपना कम्प्योटर दिखाओ आप मुझे इंटरनेट के बारे में और अधिक बता सकती हैं बिल्कुल रोहन मैं तुम्हारी सहायता के लिए आज यहां हूँ पहले मुझे यह समझाने दीजिए कि इंटरनेट क्या है इंटरनेट विश्व व्यापी नेटवर्क है जो संसार भर के करोडों कम्प्योटरों को जोडता है इंटरनेट विश्व भर के लोगों को संचार करने तथा सूचनाओं वा आकडों का आदान प्रदान करने की अनुमती देता है इंटरनेट के द्वारा आप कोई सूचना या संदेश सेकिंडों में दुनिया भर में कहीं भी भेज सकते हैं मुझे इंटरनेट के कुछ अनुप्रयोगों के बारे में बताने दीजे इंटरनेट के विभिनिक शेत्रों में अनेकों उप्योग हैं, उनमें कुछ है संचार के मामलों में इंटरनेट का प्रयोग, इमेल के द्वारा संदेश भेजने वप्राप्त करने में होता है इंटरनेट विभिनिक शेत्रों में नौकरी की उपलब्धिता के विशे में सूचनाय प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है लोग भावी नौकरी के लिए अपना संक्षिप्त जीवन वृतांत ओनलाइन भेच सकते हैं दुनिया भर में संग्रहित किताबें वह अन्य अध्यान सामगरी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से खोजी जा सकती है नवीनितम, विश्वकोश, ओनलाइन उपलब्द है इंटरनेट हमें स्वास्थे, वह दवाई के क्षेत्र में बहुत जानकारी प्रदान करता है लोग विभिन रोगों के बारे में जान सकते हैं और सहायता प्राप्त कर सकते हैं कोई भी इंटरनेट का प्रयोग परिटन स्थलों के विशे में जानकारी प्राप्त करने में कर सकता है। इसका प्रयोग चुटियों की यात्रा, होटल, ट्रेन वह हवाई जहास के आरक्षन में कराया जा सकता है। इंटरनेट जोडने के लिए हमें कुछ यंत्र वो नेत्वर्क सेवा प्रदाता की आवश्यकता होती है। इंटरनेट जोडने के कुछ तरीके हैं डायल अप कनेक्शन, एकिकृत डिजिटल सेवा नेटवर्क, इंटरनेट का सीधा उपियोग, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, डायल अप कनेक्शन, डायल अप कनेक्शन इंटरनेट को जोडने के लिए टेलिफून लाइन का प् और लिंक इंटरनेट का उप्योग करने के लिए सक्षम बनाया जाएगा। यह इंटरनेट से जुड़ने का पहला तरीका है। एकी कृत डिजिटल सेवा नेटवर्क, INSDN INSDN डायल अप कनेक्शन की ही तरह है। लेकिन यह डिजिटल फोन लाइन के माध्यम से संपर्क उपलब्ध कराता है। यह इंटरनेट वो फोन के एक ही समय उप्योग करने की अनुमती देता है। इसका प्रयोग करने के लिए आपको एक बाहरी मॉडम की आवशक्ता होगी। INSDN सार्वजनिक टेलिफोन नेटवर्क पर व्यापक बैंडविट्थ के डिजिटल सेवार नेटवर्क प्रसारण को सक्षम बनाता है। जिसका अर्थ है कि एक समय में अधिक डेटा भेजा जा सकता है। इंटरनेट कनेक्शन को डायल करने या इंटरनेट में प्रवेश करने अत्वा किसी अन्य नेटवर्क की आवशक्ता नहीं होती है। इस तरह प्रस्तावित सेवाएं स्थाई बैंडविट्थ की उपलब्धता वक्कम विलंबता को सुनिश्चित करता है। केबल इंटरनेट की तरह DSL या ब्रॉडबेंड उच्चगती इंटरनेट सेवाएं प्रदान करता है। DSL तक्नीक एक ही फोन लाइन पर इंटरनेट वो बाच्चीत की सेवाएं बिना किसी एक को काटे एक साथ उप्योग करने की अनुमती देता है। DSL इंटरनेट सेवाएं का प्रयोग मुख्यता, घरों वचोटे व्यापारिक संस्थानों में होता है। DSL इंटरनेट से जोडने के लिए आपके कम्प्यूटर में तीन आधार्भूत तत्वों का होना आवश्यक है। MODEM इंटरनेट सेवाप्रदाता और ब्राउजर MODEM एक यंत्र है जो कम्प्यूटर का डाटा प्राप्त करने वबेजने की अनुमती प्रदान करता है। यह यंत्र कम्प्यूटर के साथ जोडा जाता है। इंटरनेट सेवा प्रदाता या ISP एक कंपनी है जो इंटरनेट सेवाएं उपलब्ध कराती है। ब्राउजर एक सौफ्टवेर है जो की सूचनाओं को खोजता है, प्रस्तुत करता है और संचालित करता है। कुछ लोकप्रिय ब्राउजर हैं, मौजीला, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, सफारी। आप इंटरनेट से जुड़ने के लिए तार अत्वा बेतार तकनीक का प्रयोग कर सकते हैं। कम्प्यूटर जो बेतार तकनीक का समर्थन करते हैं, उनमें वाइफाई कार्ड होता है। वाइफाई कार्ड कम्प्यूटर और नेट्वर्ग के मध्य बेतार संचार को सक्षम बनाता है। मेरे कुछ दोस्तों के पास मोबाइल पर इंटरनेट की सुविधा है कोई मोबाइल पर इंटरनेट की सुविधा कैसे प्राप्ट कर सकता है मोबाइल पर इंटरनेट सुविधा प्राप्ट करने के लिए आपको निम्न चीजों की आवश्यक्ता होती है एक मुबाइल जो इंटरनेट का समर्थन करता हो, एक मुबाइल फोन सेवा जो डेटा संचरन का समर्थन करती हो फोन पर इंटरनेट सेवाईं प्राप्त करने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मुबाइल सेवा प्रदाता से खाता 2G, 3G वह 4G नेट्वर्क का प्रयोग उच्चिक्षमता दर्शाती है अर्थात तार रहित नेटवर्क के माध्यम से उच्च दक्षता प्राप्त करने की क्षमता 2G नेटवर्क संकीन बैंड नेटवर्क पर आधारित होते हैं सिगनल डिजिटल प्रारूप में संचरित किये जाते हैं जो नाटकिये रूप से कॉल की गुणवत्ता में सुधार वसंचार की जटिलताओं में कमिलाते हैं 3G तीसरी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क लोकप्रिय हो गया है इसने उप्योग करताओं को मोबाइल फोन वर टैबलेट पर इंटरनेट प्रयोग करने के योग्य बना दिया है 3G नेटवर्क पर डेटा संचरन की गती 384 Kbps से 2 Mbps होती है 3G नेटवर्क पर अधिक डेटा संचरन की अनुमती देता है अतह यह वाइस और वीडियो कॉल, फाइल संचरन, इंटरनेट सर्फिंग, ऑनलाइन टीवी, उच्च परिभाशा वीडियो, खेल खेलने के लिए सक्षम है 3G नेटवर्क पर इंटरनेट से जुड़े रहना चाहते है सभी 3G की सुविधाओं के साथ-साथ यह डेटा संचरन को 1 GBPS से 100 MBPS के मध्य पूर्ण करने वाला माना जाता है क्या आप मुझे दिखा सकती है कि मेरे मुबाइल में इंटरनेट कैसे सेट किया जा सकता है बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें बताती हूँ कि कीपैड मुबाइल वो एंटरोइड मुबाइल में इंटरनेट कैसे सेट करते है साथधानी से निम्नपदों का अनुसरन करो कीपैड आधारित फोनों में इंटरनेट का प्रयोग पहले मैनू का चैन करें फिर इंटरनेट अब होम पेज खोलने के लिए या तो होम का चैन करें अन्यथा होम स्क्रीन पर शून्य को दबा कर रुकें आगे वेब पता दर्ज करने के लिए गो टू एड्रेस ढूंडे और पता दर्ज कर ठीक चुने इसके बाद वेब पता दर्ज करने के लिए पते पर जाने का चैन करें और ठीक चुने और फिर वेब खोजने के लिए खोज शब्द को दर्ज करें और फिर खोज का चैन करें सेवा से जुड़ने के बाद आप ब्राउजिंग शुरू कर सकते हैं वाइफाई सेटिंग देखने के लिए सेटिंग पर जाएं सेटिंग वा कनेक्टिविटी का चैन करें फिर वाइफाई का चैन करें जिस कनेक्शन से आप जुड़ना चाहते हैं उसका चैन करें यदि आवश्यक हो तो पासवर्ट दर्ज करें Android फोनों में इंटरनेट सेट करने के लिए सबसे पहले Android स्मार्टफोन वर टाबलेट की सेटिंग मेनू पर खिसके यह किसी Android यंत्र पर अप मेन्यू के सेटिंग आइकन के माध्यम से और कभी-कभी नॉटिफिकेशन बार से किया जा सकता है अब Settings मेनू में आप बेतार और Network Settings ढूंडे ज्यात तर यंत्रों में अदिक या अधिक Settings जो बटन उपलब्ध हों को चुने अब यदि आप बेतार और Network Settings पर पहुँच जाते हैं तो आप दो तरीकों से जोड सकते हैं Mobile Internet, Wi-Fi Mobile से इंटेनेट को जोडने के लिए या तो आब नोटिफिकेशन को नीची खीच कर Mobile Data विकल्प चुन सकते हैं, अथवा आप Wireless और Network Settings विकल्प में More Settings विकल्प चुन सकते हैं. उसके बाद Mobile Network बटन पर क्लिक करें जहां पर Mobile Data चेक बॉक्स पर चेक करेंगे. जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फोन मुबाईल इंटरनेट से जुड़ जाएगा एंड्रेट फोनों में भी वाइफाई की सुविधा उपलब्ध है दीदी, उसे किस प्रकार जुड़ेंगे? बड़ी आसानी से मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि तुम कैसे वाइफाई सेवाओं से जुड़ोगे सबसे पहले नोटिफिकेशन मेन्यू में उपलब्ध मुबाईल वाइफाई विकल्प को चुनोगे अब आपको उपलब्ध इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपके पास वाइफाई नेटवर्क का विकल्प चुना हुआ है तो यह है अपने आप नेटवर्क से जुड़ जाएगा अन्यथा आपको वह वाइफाई नेटवर्क चुनना पड़ेगा जिसे आप जोड़ना चाहते हैं यदि पासवर्ट की आवशक्ता हो तो उसे दर्ज करें और कनेक्ट पर क्लिक करें Mobile Broadband तक्नीक जिसे Wireless Wide Area Network भी कहते हैं जो Mobile Internet से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है Mobile Broadband का प्रयोग करने के लिए आपको एक Data Card और एक Data Plan के साथ Mobile Broadband सुविधा प्रदाता की आवशक्ता होती है आप अपना उपकरण और Data Plan प्राप्त करने के बाद Subscriber Identity Module सिम और सिम के लिए Mobile Broadband सुविधा का चालू होना सुनिश्चित करें जिसके चालू होने की सूचना आपको आपका Mobile प्रचालक अथवा उपकरण विक्रेता देगा प्रथम बार Broadband सुविधा संयोजित करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने फोन के Mobile Broadband पर Right क्लिक करें ततपस्चात Connect पर क्लिक करें यदि कहा जाए तो Access Point का नाम या Access String उप्योग करता का नाम वो Password टाइप करें यदि आप किसी Auto Connect सेटिंग को बदलना चाहते हैं तो उसे बदलें फिर जारी रखें पर क्लिक करें Broadband का प्रयोग करके Internet संयोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Connect पर क्लिक करें यदि आवश्यक हो तो अपने फोन के Mobile Broadband पिन टाइप करें फिर Enter दबाएं Broadband का प्रयोग करके Internet वियोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Disconnect पर क्लिक करें मैंने सुनाए कि कोई भी अपने स्मार्टफोन को लैप्टॉप से जोड सकता है क्या ये सही है दीदी? आप बिलकुल रोहन तुम स्मार्टफोन को लैप्टॉप से जोड सकते हो स्मार्टफोन वो लैप्टॉप को जोडने या टैथरिंग पर आपका स्मार्टफोन वास्तव में Wi-Fi, होट्सपॉट में परिवर्तित हो जाता है जिसे की आपका लैप्टॉप एक्सेस कर सकता है इंड्रोइट फोन टैबलेट को लैप्टॉप से जोडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले वारलेस और नेटवर्क सेटिंग मेन्यो पर जाएं कुछ फोनों में वारलेस होट्सपॉट बनाने के लिए एप्स मेन्यो में एप होते हैं अब जोडने वाले वहनिये होट्सपॉट या इसी तरह के किसी विकल्प पर क्लिक करें आगे वहनिये होट्सपॉट या इसी तरह के किसी विकल्प को चालू करो और नेटवर्क का नाम सेट करो और अथवा पासवर्ट सेट करो तब दाएं हाथ पर सबसे नीचे दिये हुए वारलेस नेटवर्क को वारलेस नेटवर्क के माध्यम से अपने लैपटॉप के नेटवर्क से जोड़े इंटरनेट के बारे में सीखना दिलचस्प नहीं था अब हम लोग मज़िदार गतिविदी में भाग़ें दिदी के आप जानती है कि हम इंटरनेट पर कुछ जूनते समय हाइपर लिंक के सामने www क्यो लिखते हैं www का आर्थ वर्ल्डवाइड वेब होता है वर्ल्डवाइड वेब मैंने इसके विशे में बहुत सुना है क्या आप इसके बारे में और बता सकती है जरूर रोहन मैं बताती हूँ कि World Wide Web क्या है World Wide Web www.worldwideweb का प्रतीक है World Wide Web में Web उपसमुच्चे है ना कि उसका पर्याए Web पन्नों से मिलकर बनता है जिन तक Web Browser का उपयोग कर पहुचा जा सकता है Telnet, FTP, Internet Jua, Internet Relay Chat, IRC और E-Mail सभी Internet का अंग है लेकिन यह सब World Wide Web का अंग नहीं है Hyper Text Transfer Protocol एक विदी है जिसका प्रयोग Web पन्नों को आपके कम्प्यूटर को स्थानांत्रित करने में किया जाता है Hyper Text के साथ शब्द या वाक्यांश दूसरी वेब साइट के साथ संपर्क बनाए रख सकते हैं World Wide Web के अंग हैं Web Server, Web Browser, Web Page, Web Site, Web Address Web Server एक पदती है जो Internet पर अंतिम उपयोग करता तक विशह वस्तू या सेवाओं को उपलब्ध कराता है Web Servers वे Computer हैं जो Web Page को उपलब्ध कराते हैं प्रतेक Web Server का एक IP, पता वर डोमेन नाम होता है उदाहरन के लिए यदि आप अपने ब्राउजर में दर्ज करते हैं कि यह है एक Web Server जिसका डोमेन नाम Google.com को निवेदन भेज देता है Web Browser एक Software अनुप्रयोग है जिनका प्रयोग World Wide Web पर ढूनने, पुनर प्राप्त करने, विशेवस्तूं को प्रदर्शित करने में होता है इसके अतिरिक्त इसमें Web, फोटूएं, वीडियो वा अन्य फाइलें आती हैं जैसे कि ग्रहक सेवक मॉडल, कम्प्यूटर पर चलने वाला Web Browser एक ग्रहक है, जो Web Server से संपर्क कर सूचना के लिए निवेदन करता है Web Server सूचनाएं वापस Web Browser को भेज देता है, जो परिनामों को कम्प्यूटर पर दर्शाता है अत्वा उन डिवाइस पर दिखाता है जो ब्राउजर को सहारा देते हैं Web Page वह हैं जिनसे World Wide Web बनती है यह दस्तावेज, HTML, Hypertext, Markup, Language भाशा में लिखे जाते हैं और आपके ब्राउजर के द्वारा अनुवादित किये जाते हैं Web Page या तो स्थेतिक अत्वा गतिक हो सकते हैं स्थेतिक प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर एक ही विशेवस्तू दर्शाते हैं गतिक प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर अलग-अलग विशेवस्तू दर्शाते हैं ये प्रश्ट आदर्श रूप से भाशा जैसे PHP, Perl, ASP या JSP में लिखे जाते हैं वेबसाइट एक दूसरे से संबंधित प्रश्टों का संकलन है सामाने तर यह या तो एक ही विशय पर या आपस में बहुत ही मिलते जुलते विशय उपर होते हैं वेबसाइट खोलने पर जो पहला पन्ना दिखाई पड़ता है उसे Home Page कहते हैं वेब पता पते की ऐसी पंक्ती है जिसमें Address Protocol, Domain Name तथा File Path होता है सामाने तह इंटरनेट पर इसका प्रयोग, वेब प्रिष्ट, चित्र या अन्य दस्तावेजों के पते का विशेश उलेख करने के लिए किया जाता है वेब ब्राउजर उपियोगी अनुप्रयोग हैं जो World Wide Web सूचनाओ को ढूंडने के लिए बनाए गए हैं Download, Bookmark और Password प्रबंधन वेब ब्राउजर के सामाने लक्षन है इसमें क्रियाएं जैसे Spelling Check, Search Engine Toolbar, Tabbed Browsing, Advertisement, Filtering और HTML, Access Button, Pop-Up और Blocking होती है अब हम विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर के बारे में सीखते हैं विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर हैं Internet Explorer, Firefox, Chrome, Opera, Safari Internet Explorer Microsoft द्वारा तयार किया गया और Microsoft Windows के ओरेंटिंग सिस्टम के सहाइक पैकेज के रूप में 1995 में लाया गया यह विश्व भर में सरवादिक प्रयोग होने वाला ब्राउजर है यह ब्राउजर online संचालन अच्छा होने के साथ साथ त्वरित खोज की शंकाओं और गतिमान संरक्षा तकनीक के लिए भी अच्छा है Firefox Mozilla से प्राप्त किया गया ब्राउजर है और वह इंटरनेट पर दूसरा सबसे प्रसिद्ध ब्राउजर है किया आप अपने कम्प्यूटर पर Firefox का प्रयोग नहीं करती है दीदी? हाँ यह वही है जो मैं अपने कम्प्यूटर में प्रयोग कर रही हूँ Google Chrome Google द्वारा विक्सित एक वेब ब्राउजर है यह अति सुक्ष्म आकृती को परिश्कृत तकनीक के साथ मिलाता है जिससे वेब तेज, सुरक्षित वा आसान हो जाता है Opera Software ने 1996 में Opera ब्राउजर का विकास किया Opera अन्य ब्राउजरों से छोटा है और ज्यादतर अन्य ब्राउजरों से बहुत तेज काम करने वाला है यह तेज है और यह कीबोर्ड कई Windows Zoom functions वह अन्य के साथ आसानी से चलता है यह Java वह Java रहित दो रूपों में मिलता है इंटरनेट पर आने वाले नए लोगों के लिए आदश ब्राउजर है Safari ब्राउजर Apple INC द्वारा विक्षित किया गया है और Mac OS X में शामिल है यह सबसे पहले जन्वरी 2003 में Public Beta के नाम से जारी किया गया था यह वेब ब्राउजर सभी नवी नतम तक्नीकों जैसे XHTML, CSS2 आदी का समर्थन करता है दीदी अब मुझे दिखाईए कि वेब ब्राउजर कैसे खोले ठीक है रोहन, वेब ब्राउजर खोलने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करो Start बटन पर क्लिक करो All Program पर जाओ और किसी एक ब्राउजर पर क्लिक करो Browsing Window दिखेगी सामाने तर वेब ब्राउजर निम्न में विभाजित होते है Title Bar, Web Page व वेब ब्राउजर का नाम दिखाता है इसमें तीन विंडो बटन होती है Minimize, Restore बटन या Maximize और बंद Address Bar में उस वेब साइट का नाम अथवा URL जिसे आप खोजना चाहते हैं लिखें इसमें Go या Refresh और Stop बटन होता है Go बटन वेब पेज या वेब साइट को लोड करने में आपकी सहायता करता है Refresh बटन आपको वेब पेज को पुनह लोड करने में मदद करता है और Stop बटन एक्स्प्लोरर द्वारा चलाई जा रहे किसी भी अनुप्रयोग को रोकने में मदद करता है Address Bar के Buy और Back वो Forward बटन होते हैं ये बटन आपको हाल ही में चलाई गई पीछे की और आगे की वेब साइट पर जाने में मदद करते हैं Menu Bar पर कई विकल्प होते हैं जैसे File, Edit, View, Favorite, Tools और Help Web Page क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां पर वेब साइट या वेब पेज दिखते हैं Status Bar, Website, Web Page की प्रगती या स्थिती के बारे में Waiting, Loading या Done दिखा कर बताता है Search Engine वह वेब साइटे हैं जिनका उदेश उस वेब साइट को ढूंडना है जिसे सूचना पाने के लिए ढूंड रहा है किन्तु उसके पास उस वेब साइट का विशिष्ट पता उपलब्ध नहीं है कुछ प्रसिद्ध सर्च इंजिन जैसे Google, Yahoo, MSN है Google सबसे प्रसिद्ध सर्च इंजिन है SEs, वेब सर्फ करने के लिए जिन इलेक्ट्रोनिक यंत्रों का प्रयोग करते हैं उन्हें रॉबर्ट या स्पाइडर कहते हैं वह www के साथ मांगी गई सूचना को ढूंडने के लिए इंटरनेट में चारों तरफ खुंगते हैं निर्देशी का वेब साइट की डारेक्ट्री का उप्योग करती है जो की हाथों से जाची वह उनमें उपलब्द सूचना के अनुसार वर्गी कृत की जाती है याहू डारेक्ट्री SE का उदाहरन है सर्च इंजिन इंटरनेट पर सूचना ढूंडने के ओजार हैं सर्च इंजिन वेब प्रिष्टों की तरह के हैं और उनको भी वेब ब्राउजर का प्रयोग कर खोलना पड़ता है साधारन ता सर्च इंजिन एक शब्द या शब्दों के समूह या विशे पर आधारित होते हैं इन शब्दों या मुहावरों को की वर्ड्स कहते हैं गूगल जो की सरवादिक प्रयोग किये जाने वाला सर्च इंजिन है का प्रयोग करते हुए किसी चीज को खोजने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहला वेब ब्राउजर को चालू करें तब एड्रेस बार या लोकेशन बार पर यह टाइप करें मानिये यदि आप ग्रामीन भारत में स्कूलों की सूचना चाहते हैं तो नीचे दर्शाय गए कीवर्ड टाइप करें अब खोज शुरू करने के लिए सर्च बटन पर क्लिक करें अत्वा एंटर बटन दबाएं दिखाए गए लिंकों की सूची देखें जिनके साथ प्रतेक वेबसाइट का संक्षिप्त विवरण भी दिखेगा सुसंगत लिंक पर क्लिक करें यदि आप किसी और विशे पर सूचना खोजना चाहते हैं तो सर्च इंजिन के होम पेज पर जाने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें अब जो सूचना आप खोजना चाहते हैं उसके कीवर्ड टाइप करें फिर सर्च बटन पर क्लिक करें विभिन वेबसाइटों के लिंक दिखेंगे सुसंगत लिंक का चैन करें और वांचित सूचना पढ़ें यदि आपको कोई लिंक रोचक लगे और आप उस पर दुबारा जाना चाहते हों तो उस पेज को आप बुक मार्क बना सकते हैं फिर ब्राउजिंग विंडो से बाहर जाने के लिए आप सबसे उपर दाएकोने पर क्लोज बटन दबाएं अब रोहन मैं चाहती हूँ कि सर्च इंजन का प्रयोग करने का प्रयास स्वैम करो बिल्कुल एवल यह बताईए कि क्या खोजना है ठीक है गूगल का प्रयोग कर ग्रामीन भारत में कम्प्यूटर शिक्षा खोजो स्टेप वान वेब ब्राउजर खोलें स्टेप टू एड्रेस बार में www.google.com टाइप करें स्टेप त्री सर्च बॉक्स में कम्प्यूटर लिटरेसी इन रूरल इंडिया टाइप करें स्टेप फोर गूगल सर्च पर क्लिक करें Step 5, Computer Literacy in Rural India से संबंधित विभिन परिणाम प्रदर्शित हो जाएंगे अब तुम इंटरनेट के विशे में बहुत कुछ जानते हूँ चलो, अब हम मज़ेदार गतिविधी में भाग लेते हैं